विल्कम डो माई टूब चैनल केमेल टेक आज हम बात करने बाले टोस्का कोईन के बारे में तो याद देखो क्रिप्टो करेंसी का अंदर आप यादि ट्रेडिंग करते हो तो एक न्यू कोईन एक मार्केट का अंदर एंटरी किया है जिसका नाम है टोस्का और फिराल के रूपीज होने वाला है यानि कि वन टोस्का इस इकल टू फोर फॉइंट थर्टी रूपीज तो क्या गाइस हम यह टोस्का कोईन के अंदर इंवेस्टमेंट करके फ्यूचर में आचाकासा रिटरन ले सकते हैं या फिर जो टोस्का कोईन है यह फेक है तो यार देखो प् सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को एंड तक देखिए तो गाई जो टूस्का कोईन है आप देख सकते हैं इसका जो ओफिशल विपसाइट है टूस्का कोईन.com मैंने इसको उपिन किया हूं विपसाइट को तो काफी आच्छा से डिजाइन किया गया है आप देख सकत यह बोल रही कि यह ना ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्री में यह काम करता है अनकाइस मैं देखा हूं कि बहुत सरे से यूटूबर भी आपको रेकेमेंड करते हैं कि टूसका कोईन के अंदर पैसा को इन्वेस्टमेंट करने के लिए क्यों क्योंकि यह ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्री केना रही काम रहें एकाइस आप लोगों को पता है कि जो आनलाइन गेमिंग से इन दिनों कफी बूमिंग में काफी चर्चे में राइट चाहे वो पजी हो गया При Fire हो गया बीजी के यह अधो बूमिंग में तो इसलिए जो यूटूबर्स आपको recommend कर रहे हैं बोल रहे हैं कि यार देखो फिलाल के लिए जो gaming industry booming में आगे रहने बाला है तो इसलिए जो gaming industry related जितने पिसारे cryptocurrency उसके उपर investment करना कफी secure रहेगा लेकिन गाइस मेरा इसा नहीं मानना है बिकाज यार देखो फिलाल के लिए जो भी गेम से ना गेम इंडस्ट्री ये बोमिंग में लेकिन यार देखो ये future में बोमिंग में रहेगा या फिन इसका कोई guarantee नहीं है और गाइस यह टोस्का कोईन बोल दिया कि हम गेमिंग इंडस्ट्रे में काम कर रे हैं लेकिन इसको कोई पूल दिने से कुच नहीं वहता है प्रूफ भी होना चाहिए गाइस चैस के बार में बात करूं तो यार देखो इसका जो ऑफिसल ओपसिटी है 20.com मैंने इसके आच्छा से जान्ज किया हूं लेकिन गाइज इसका ओनर्स के बारे में कोई भी जनकारी आभिलेबल नहीं है आप लोगो को साहिद पता नहीं है किया सब्सके देखों मैं भी खुद का क्रिप्टो करेंशी लॉंच कर सकता हूं यानि कि कोई भी इंसन खुद का क्रिप्टो करेंशी लॉंच कर सकता है तो फिलाल क्या हो रहा है ना इन दिनों बहुत सारे से स्क्यामर्स क्या कर रहे हैं बहुत सारे से डिफ्रेंट डिफ्रेंट नाम लेकर यहां पर क्र करते हैं और रुछ उसको यूट्यूबर्स को पेड़ रिवियU करने के लिए पैसा देते यूट्यूबर्स है नहीं सुक्षिर रिव्यू करने के लिए और रिव्यू कर देते हैं बहुत सारे लोग क्या सोच रहे हैं कि आर देखो बिटकोइन जो प्रिवियर्श ली यानि कि यादि मैं बात करूं पंच-छे साल पहले उसका कॉस्ट ना कफी कौम था और इन दिनों बिटकोइन कफी हाई में तो लोग सोच रही कि यार देखो जितने भी सरे न्यू रिप्रकोरेंसी लांच हो रहाए यादि हम उसके उपर पैसा इंबेस्टमेंट कर देंगे तो हो सकता है कि हो सकता है साइध फ्यूचर में हम भी मिलिनियर या फिर बिलिनियर बन सकते हैं लेकिन यसा कुछ भी नहीं ह बीट कौइन उनली वन पीस था और इधिरियम उनली वन पीस था उसके अलवा और कोई भी कोई इतना बेनिफिट नहीं दिया है प्रोफित नहीं दिया है राइट अंड बीट कौइन का फाइदा उठाए कि स्क्यामर उनका खुद का क्रिप्ट करेंसी मार्केट का अंदर कर रहे हैं आपको साफदा नहरे ना है यह जो कौईन नम टूश्क का कौईन यह भी एक स्कामोर ने इसको को लांस किया है मैं सक्यों बोल रहा हूं तो यार देको जैसी मैं आपको बता यह जो टूश्का कोई में इसका ओनर सके बारे में कोई भी जानकारी आभिलेबल नहीं है और इसके पास कोई भी लीगल डॉकिमेंट भी नहीं है देन गाइस बात करेंगे सोचल मीडिया के बारे में तो यार देखो फेस्बुक के अंदर के पेज है कफी लो रेट यानि की जियो डेट भी बोल सकते हैं कोई भी रेटिम भगरा नहीं है और यूटूब के ऊपर ए तुसका कोईन.com कोब आंड कितने दिन तक रहने वाला है तो यार देखो इसका जो ओफिस्याल वेबसाइट था तुसका कोईन.com यह डोमेन है ना यह नेमचीप से रेजिस्टर किया गया है 2021 डिसेमबर 26 को और इसका एक्सपार डेट है 2022 डिसेमबर 26 डैट मेंस का डोमेन सिर्फ एक साल के लिए रेजिस्टर किया गया है तो यहार देखो यहां से यह प्रूफ हो चुका है कि जो टुसका कोईन है ना यह टोटल एक फेक कोईन है इसके उपर ट्रॉस्ट करके पैसा कोई इंवेस्टमेंट करेंगे तो नुक्सन आपका ही होगा तो गाइस यह जो